इस senses में हम देखते हैं कि कुछ figures है जो आज अगर अच्छा action लिया जाए तो हम उनके problem को solve कर सकते हैं यानि कुछ ऐसे जिनका case most severe है जो case अभी भी solve किया जा सकता है widows up to 44 years, 44 years क्यों मैंने लिया है? कि 44 years तक भी शादियां हो सकती है हलांकि उससे जादा भी हो सकती है अब आव एज में भी हो सकती है अभी हमें वो सब norms तोड़ने चाहिए और अपने दिलों को बढ़ा करना चाहिए लेकिन up to 44 years ये एक reasonable age है डिवासी अप to 44 years, separated up to 44 years और never married हमने सिर्टी तो 44 लिया है ये चार factors को मिलाकर आप देख रहे हैं कि एक करोड पंदरा अलाक ऐसी औरते हैं जिनका matter case most severe है अभी भी कुछ decision हो जाए तो इनकी जिन्दगियां अकेले नहीं गुजरेगी जैसे कि एक इन्सान को चाहिए कि जिन्दगी में उसके साथ कोई हो जो उसकी खुशी और गम बाटें जिसके साथ वो जिन्दगी में रहे एक companion के जरूरत होती है तो ये companion के जरूरत इन सब की solve हो सकती